रिष्टे निभाने के लिए बुद्धी नहीं दिल की सुध्धी होनी चाहिए सत्य कहो अस्पष्ट कहो कहो न सुन्दर जूट चाहे कोई खुस रहे या जाये कोई रूट सुख में और दुख में आनन्द में और कश्ट में हमें हर जीव के प्रती वैसी ही भावना रखनी चाहिए जैसा की हम अपनों के प्रती रखते हैं एक चिडिया ने मधमक्खी से पूझा कि तुम इतनी मेहनत से सहद बनाती हो और इनसान आकर उसे चुरा लेता है क्या तुम्हें बुरा नहीं लगता तब मधमक्खी ने बहुत सुन्दर जवाब दिया इनसान मेरा सहद ही चुरा सकता है पर मेरी सहद बनाने की कला नहीं इतिहास कहता है की कल सुख था विज्ञान कहता है की कल सुख होगा लेकिन धर्म कहता है मन को सच्चा और दिल को अच्छा रखो हर दिन सुख होगा दिल के दर्द को छुपाना कितना मुस्किल है तूट कर फिर मुस्कुराना उतना ही मुस्किल है किसी के साथ दूर तक जाओ और फिर देखो अकेले लोट कर आना कितना मुस्किल है जिन्दगी गुजारदी सबको खुस करने में जो खुस हुए ओ अपने नहीं थे और जो अपने थे ओ कभी खुस ही नहीं हुए लोग परिसान रह जाते हैं मेरी मुस्कान पर क्योंकि मैंने कभी दर्द की नुमाइस नहीं की जिन्दगी से जो मिला कबूल किया किसी चीज की कभी फर्माइस नहीं की मुस्किल है थोड़ा समझ पाना मुझे क्योंकि जीने के अलग अंदाज है मेरे जब जहां जो मिला अपना लिया उसे जो ना मिला उसकी कभी ख्वाहिस नहीं की माना की औरों के मुकाबले कुछ जादा पाया नहीं मैंने पर खुस हूँ कि खुद को गिरा कर कुछ उठाया नहीं मैंने रोटी से बिचित्र कुछ भी नहीं है इंसान पाने के लिए भी दवड़ता है और पचाने के लिए भी दवड़ता है रोटियां उन्हीं की धालियों से कूड़े तक जाती है जिन्हें पता नहीं होता कि भूग क्या चीज है दरिया बन कर किसी को डुबाना बहुत आसान है पर जरिया बन कर किसी को बचाए तो क्या बात है जीवन मिलना भाग्य की बात है और मृत्तिव वाना समय की बात है पर मृत्तिव के बाद भी लोगों के दिलों में जीवित रहना एक कर्मों की बात है खुबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है जाने कब कौन जिन्दगी का हिस्सा बन जाता है कुछ लोग जिन्दगी में मिलते हैं ऐसे जिन से कभी न तूटने वाला रिस्ता बन जाता है कोई खुसियों की चाह में रोया कोई दुखों की पनाह में रोया अजीब सिलसिला है ये जिन्दगी का कोई भरोसे के लिए रोया तो कोई भरोसा करके रोया